मुझे यहां पर कोई नहीं जानता, कुछ दिनी भाई हैं जो मुझे जानते हैं यहां पर सबसे पहले मैं आपका शुक्रियादाद करना चाहता हूँ इस मंच के तुरू जो हमारे डॉक्टर जाकिर भाई ने यहां पके तुरू इतने सारे लोगों के बीच में मुझे ये मौका दिया कि मुझे आ करके अपनी किसी बात को कहने का मौका मिले मैं एक ऐसी फैमिली से बिलॉंग करता हूँ जो की इतनी सेपरेट फैमिली है जो की मुसल्मान का नाम नहीं सुनना चाहती है इविन मेरे घर में मुझे पीस चैनल को देखने और सुनने की पर्मिशन नहीं है फिर भी अल्ल तबार को ट्ला का है सान है करम है उनका कि मैं अपनी स्चैनल का सबसे बड़ा बेटा हूँ और मुझको बार तबार को ट्ला ने चुना और जरिया बना पीस चैनल जिसमें मैं डॉक्टर जाकिर नायक और डॉक्टर इसरार हमद शेक सना उल्ला जिनकी तक्रीरे सुनता था जिनसे मेरे सारी मिस्कंशेप्शन्स दूर हुए और यूपीस्ट करेने वाला हूँ मेरी उम्र 25 साल है मैं मुंबई में पहली बार आया हूँ मैं यहां पे किसी को नहीं जानता था और अल्ला तबर को टाला से यही दूआ करता था कि अल्ला जब आप मेरे को यहां तक पहुचाया है कि इसलाम को सही और गलत का जो मेरा कंफ्यूजन था वो सारा दूर हो चुका तो अब मुझे ऐसी जगे पर पहुँचाईए जहां पर मैं इसलाम को पूरी तरह से फॉलो कर सको चुकि मेरी फैंबली में पूरे के पूरे फैंबली के मेंबर्स अगेंज कोई भी बंदा मेरी बात सुनने के लिए तयार नहीं मैं अपने घर में इस तरह से रहता था कि जैसे एक लेंडलोड के हां कोई एक किरायदार रहता है बिल्कुल इस तरीके से बिल्कुल निग्लेट करके वो लोग मुझे रखते थे मैं ये मेसेज उन अपने घरवालों को भी ये कोई टेरिजिसम नहीं है, ये कोई ऐसा काम नहीं करता है जसे किसी को नुकसान कौशता हो. एक ऐसी फैम्ली का बंदा, जो कि मुसल्मान के लिए इतनी गलप फैमी रखता हो, उसी घर का सबसे बड़ा बच्चा बाहर निकल करके इस बात को बताने के लिए तयार है पहले पता चला, चुकि मैं इससे पहले कुछ सोचता है नहीं था, जो जिन्दगी चल लगी है, वो जिन्दगी मेरे लिए काफी थी, माँ है बाप है, घर का सबसे बढ़ा था, मैं एक बेल इस्टेबलिश फैमली का बंदा था, तो मुझे ऐसा कुछ सोचता है नहीं लगता और मेरा Hindu realisam मुझे ये सिखाता है, कि मौत के बाद नजानी कितने सारे जनम है। हमारे वेद हमें सिखाते है, नातष्ष्य प्रतिमास्ति, फिर भी हम प्रतिमा को मानते, मूर्थी को मानते, देवी देवताओं को मानते, हमारा वेद हमें बताता है, एकमभरमंदुत्य न उसके बाद भी हम 36 करोर देवताओं को मनते हैं तो हम अपने वेद को क्यों नहीं देखते हैं कि हमारा वेद हमें क्या सिखाना चाहता है हिंदूजर हम हमें ये बताता है कि हमारे भगवान इस पूरी दुनिया को चलाने वाले इस जमीन पर आए इस जमीन पर वह खुद आए राम भगवान राम यहीं पैदा हुए भगवान श्रीकिष्ट यहीं पैदा हुए और उनके पैदा होने के बाद भी उन्होंने हमारे लिए कोई भी चीज रिटन करके नहीं दिया आप लोगों से गुजारिश करना चाहूंगा एक छोटी सी बात जो मेरे दिल में है सारे भाईयों से गुजारिश है कि उसको एक बात सुने जरूर क्योंकि हमारे भगवान जब हमारी इस दुनिया में आए तो उन्होंने हमारे लिए कोई भी चीज रिटन में नहीं शोड नहीं है यसे अमेरिका भी होता है यसे ऑस्रेलिया भी होता है वी जो है ब्राजील भी होता है जो है और हिंदुम जो है सिर्फ-ढर शीरिर्म ने जा करके श्रावन का क्या आह Nin Lisa मॉर्णा थिकन तीमार्या माफिस का आगा गलत वोला हम तीसरा कंट्री नेपाल अभी घोश कि जीत पाली थी तो जीत पाली तो जीत पाली थी उसके बाद यानी कि भगवान जुननों ने पूरी दुनिया को बनाया हम ऐसा सोचते हैं हिंदुरावत बश्टा है तो ये सारी चीजे ये इसलाम जो हमें सिखाता है, इसलाम का जो मेसेज है, वो सारी चीजे हमें ये सिखाती है कि हम मिस्कंसेप्शन पर ना जाए, हम देखा देखी पर ना जाए, अगर कोई मुसल्मान गलत करता तो हम ये नी सोचे कि वो इसलाम है, वो मुसल्मान गलत हो सक सारी माओं से बाठते हुए आप सभी के सामने ये इकरार करता हूँ कि अल्लह के सिवा कोई माबूत नहीं है, ये मेरी फैमली वाले या मेरे यूपी वाले या जितने भी लोग देख रहे हो, मैं इस बात को कुभूल करता हूँ कि मैं इसलाम में हूँ. माशाला, मैं आपको शुक्र गुदार हूं, आपने पीज टी-वी का परेगाम जो नट्शल में दिया। लगता है कि माशाला इतने बार देखें कि आपके जहन में उतर गया और आप उसको मेमराइस कर चुके मैं शुक्र गुजार हूँ आपका कि आपने पीज टीवी का मेसेज एक नच्छल में दिया और अलम्द जो भी आपने कहा माशाओला और जो आपने याद के हवाले के साथ जो श्लू का माशाओला आपने कहा कि आप एक खिदा में मांतें जिसका कोई माबुद नहीं बिलकुल आप मांतें हुम्त स्लू अलम आखिर पेगंबर है कोई श्क नहीं आप इस्लम कभूर करना चाथे मेरे जो sow्तली तो कोई जबरस्तिता कर रहा है कोई जबरस्तिती नहीं है कोई कंफ्यूजन नहीं है, वेल सटेस्ट एक्षन है, बिदाउट एनी प्रेशर, बुद्युहार, माशाओला, आप तो शादत के कंडिशन भी रट लिए पीश्टी भी पे, माशाओला, इंशाओला मैं अर्भी में कहूंगा और मैं चाहूंगा कि आप उटो दुरा है, आप दू मादन, महाचाला, आपका अर्भी भी एक्दम माशाओला अच्छी है, मैं घवाही देता हूं कि घवाही देता हूं की लोगों के सामने जाहर किया और आप जो कहना चाहते थे यूपी में कई लोग आपको जानते ये लाइफ टेलीकास्ट है पूरे दुनिया में और हमारी वियोशिप तकरीबन दस कुरोर है 100 मिलियन इट इस लाज़ेस्ट वॉश्ट स्पिरिच्छल चैनल लोग देखते हैं और जाहर है कि कई यूपी वाले भी देखते होंगे आपने शाहदा सिर्फ यहां लाखों लोग के सामने नहीं दिया आज का मजमा माशाला जी अल्ला जानता कि इतने लोग लिए कि लाखों की ताज़ाद है एक सहलाब है इनके सामने इलावा कुड़ों लोग पीश्टीव पे देखते उनने भी आपकी शाहदत को सुना आपके शौक मेसेज को सुना मैं इसके लिए शुक्र गुजारू अल्ला सुभानावता से दुआ करता हूँ कि आपको इस दुनिया में बहतरी जिन्दगी दे लेकिन आखरत में और बहतरी जिन्दगी दे और आप जानते है कि आप में इस दुनिया के ऐश्यो आरम को ठुकराया क्योंकि आप जानते है कि आखरत की जिन्दगी उस दुनिया से बहतर है फिर भी अल्ह ताला फर्माते है कि दूआ करो के इस दिंदगी में भी सुरे बक्रा सुरा नमबर दू आयत नमबर दूसो एक में रब्बना आतीना फिद दुन्या हसनताओं वा फिल आखिरत वहसनत के नाजाब ना वह दूआ करता अल्ह ताला से कि आपको इस जिंदगी और आखरत में भी सबसे बेटरी जिंदगी दे और आपको जहनम से बचाए और आपको जन्नत में जा ले आमीन आमीन सम्मा आमीन जराक अल्ला शुक्र भाईजान मेरे कुछ दोस्त कुछ भाईए है माइक नमर एक जी हाँ असलाम नमर बायूट और आप उसका बिला नमर देते हैं जरूटरी ज dawके अगर तेख पर आपको जाते हैं अगर तेख पर आपक इम मैं इशालाआ फुह वैफ माइक नमबर पांच में कोई भाई हूँ गैर मुस्लिम भाई तो उनको मौका दीजिए माइक नमबर पांच सलमा लेकुम सलमा लेकुम जाकी रुए